प्यारे बच्चों, इसके पहले हम लोग कक्षा बारह की क्लास में जब उपस्थित हुए थे अपने तो हम लोगों ने पढ़ा था काव्य सौंदर्य के तत्व रस के बारे में। आज उस काव्य सौंदर्य के जो अन्य तत्व हैं, जैसे अलंकार तो आज हम लोग अलंकार के बारे में चर्चा करेंगे कि काव्य के लिए अलंकार की कितनी उपयोगिता है और अलंकार का अभिप्राय क्या है, अलंकार का अर्थ क्या है, काव्य में यह किस प्रकार से उपादेय है, काव्य में इस यह कैसे आकर के अपनी पुष्टि करता है। तो आज का जो हमारा प्रकरण है वह अलंकार है। तो आइए हम सभी लोग अब अलंकार के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। देखिए, हमारा प्रकरण है काव्य का सौंदर्य और उसका शीर्षक अलंकार। तो अब हम देखते हैं कि अलंकार का अभिप्राय क्या है। जैसे कि इसके पहले वाली क्लास में आप देख चुके थे कि वहाँ पर एक प्रकरण आया था काव्य सौंदर्य तत्व के अंतर्गत रस, और जहाँ पर रस के बारे में जानने की हम लोगों ने कोशिश की थी कि रस शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या होता है, रस शब्द की परिभाषा क्या है, रस शब्द के संस्थापक कौन थे, रस का काव्य में प्रवेश कैसे होता है, रस काव्य में कितनी उपयोगिता है, यहाँ तक कि विश्वनाथ ने उसको आत्मा तक कहा था। ठीक इसी प्रकार से काव्य सौंदर्य का जो दूसरा तत्व है वह अलंकार है। अलंकार के बारे में क्या कहा गया है वो हम लोग यहाँ जानने की कोशिश करते हैं। देखिए, अलंकार का अर्थ, आप अलंकार, अलंकरोति इति अलंकार है कहा गया अलंकार के बारे में, अलंकरोत इति अलंकार है, जो हमको अलंकृत कर दे, सुंदर बना दे, अर्थात आभूषण। जिस प्रकार से दूसरे हम परिभाषा में जब आ रहे हैं तो उसकी चर्चा कर रहे हैं कि अलंकार की परिभाषा क्या है। अलंकार के अर्थ में आप सीधा सीधा जान लीजिए आभूषण, और परिभाषा में हम जानेंगे कि जिस प्रकार से शरीर को सुंदर बनाने के लिए आभूषण की आवश्यकता होती है, उसी प्रकार से काव्य को सुंदर बनाने के लिए अलंकार की आवश्यकता होती है। अर्थात जो साहित्य को सुशोभित कर दे, सुंदर बना दे, वह अलंकार होता है। और साहित्य को सुंदर बनाना, बनाने का कार्य अलंकार ही करता है। आभूषण ही साहित्य रूपी शरीर को सुंदर बनाता है, इसलिए साहित्य में उसकी महत्ता प्रतिपादित हो जाती है। ये अलंकार का महत्व है। अलंकार और साहित्य का संबंध बड़ा ही सह संबंध होता है, बड़ा ही आंतरिक संबंध होता है। जिस प्रकार से शरीर को सुंदर बनाने के लिए हम नाना प्रकार के परिधानों का, नाना प्रकार के आभूषणों का, नाना प्रकार के वस्त्रों को अपने शरीर पर सजाते हैं कि हमारी शरीर सुंदर दिखाई दे, ठीक उसी प्रकार से साहित्य को सजाने का जो कार्य करता है वह ये अलंकार ही करता है। अलंकार जैसे जैसे होंगे वैसे वैसे काव्य अत्यधिक ही सुंदर बनता हुआ चला जाता है, चमत्कारिक बनता हुआ चला जाता है, आकर्षक एक ग्रंथ बन करके तैयार हो जाता है।
अलंकार के भेद अभी आपको हमने बताया। अलंकार का अभिप्राय क्या है? तो आभूषण। अलंकार किसे कहते हैं? तो काव्य की शोभा बढ़ाने वाला जो तत्व है उसको हम अलंकार कहते हैं। अलंकार की महत्ता क्या है? जिस प्रकार से शरीर को सुंदर बनाने के लिए आभूषणों की आवश्यकता है, ठीक उसी प्रकार से काव्य को सुंदर बनाने के लिए अलंकार की आवश्यकता है। अलंकार और काव्य ये दोनों ही किसी काव्य के एक सिक्के के दो पहलू हैं। अगर अलंकार नहीं होगा तो काव्य आकर्षक हो ही नहीं सकता है और एक आकर्षण विहीन काव्य ना तो श्रोता के लिए उचित होता है, ग्राह्य होता है, और ना ही पाठक के लिए ग्राह्य होता है। तो देखिए, वो जो अलंकार है जिसकी परिभाषा की गई है, अलंकरोति इति अलंकार है, वह अलंकार दो रूपों में होता है। क्योंकि यहाँ पर जो हम चर्चा कर रहे हैं प्यारे बच्चों, वो किस पे कर रहे हैं? हम साहित्य पर कर रहे हैं। हमारा विषय क्या है? हमारा विषय साहित्य और काव्य है। इस काव्य में क्या है? इस काव्य में कुछ नहीं है, साहित्य में कुछ नहीं है, केवल और केवल शब्द हैं। अर्थात शब्दों का सम्मिश्रण ही काव्य है, शब्दों का सम्मिश्रण ही साहित्य है। इसलिए यह शब्द जो मुख्य शब्द है, इसी शब्द का अर्थ होता है। हर शब्द का एक निश्चित अर्थ होता है। आचार्य भर्तृहरि ने अपने वाक्य पदीयम में कहा है कि नित्या शब्दार्थ संबंधा, शब्द और अर्थ के जो संबंध होते हैं वो नित्य होते हैं, अर्थात सदा हर सार्थक शब्द का, हर सार्थक शब्द का एक समुचित अर्थ होता है। इस प्रकार से यह जो अलंकार है, चूंकि साहित्य में है और साहित्य क्या है, शब्दों का सम्मिश्रण है, इसलिए यह शब्द और हर शब्द का अर्थ होता है। अतः शब्द और अर्थ के भेद से, शब्द और अर्थ की विभिन्नता से, शब्द और अर्थ के वर्गीकरण से अलंकार भी दो प्रकार का हो जाता है, शब्दालंकार और अर्थालंकार। यानी अब अलंकार के हम दो भेद कर दिए, शब्द और अर्थ के आधार पर, उसे ही हम शब्दालंकार और अर्थालंकार के नाम से जानते हैं। पीछे कुछ शब्दालंकार के जैसे अनुप्रास, यमक, श्लेष, ये शब्दालंकार के भेद थे। अर्थालंकार के उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, संदेह, भ्रांतिमान, अनन्वय, प्रतीप, दृष्टांत, अतिशयोक्ति, ऐसे बहुत सारे अलंकारों का भेद किया गया। अब हम विस्तार से थोड़ा जानने की इसकी कोशिश करते हैं कि किस प्रकार से इन अलंकारों को विभाजित करते हुए वर्गीकृत किया गया है। उनका हम परिभाषा भी बताएंगे, उदाहरण भी बताएंगे एक एक अलंकार की। आगे चलते हैं तो ये हमको अलंकार मिलेंगे हमारे, और वहाँ पर अलंकार के बारे में हम विशेष रूप से जानते हैं। देखिए, अलंकार का अर्थ, जैसा कि शुरू में हमने कहा था कि अलंकार दो शब्दों से मिलकर के बना है, अलंग धन कार, अर्थात अलंग का अर्थ भूषण या सजावट तथा कार का अर्थ करने वाला, यानी भूषण, आभूषण करने वाला, सजावट करने वाला, साहित्य को सजाने वाला जो तत्व है वही अलंकार है।
सुमित्रानंदन पंत जी के अनुसार अलंकार केवल वाणी केवल वाणी की सजावट के लिए नहीं, अपितु भावाभिव्यक्ति के ये विशेष द्वार हैं। अभी जो चर्चा हो रही थी वहाँ देखिए, सुमित्रानंदन पंत जी कह रहे हैं कि अलंकार केवल और केवल वाणी के सजावट के लिए नहीं, बल्कि भावों की अभिव्यक्ति के लिए होते हैं। आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार भावों को उत्कर्ष दिखाने और वस्तुओं के रूप, गुण, क्रिया को अधिक तीव्रता प्रदान करने के लिए भी अलंकार की आवश्यकता होती है। जिस प्रकार से हाथ में मान लीजिए अंगुली हमारी और ये साधारण सी है, लेकिन इसमें अगर एक अंगूठी पहन ली गई है तो ये अंगूठी इस अंगुली का आकर्षण बन जाती है और हर कोई इसको देखना चाहता है, अर्थात अंगुली में चमक आ जाती है। आँख में काजल लगा देने के बाद आँख की चमक आ जाती है। ठीक इसी प्रकार से काव्य में अलंकार का समावेशन कर देने के बाद जो साहित्य है वो चमत्कृत हो जाता है, प्रदर्शित हो जाता है। अब यहाँ पर जो अभी विभाजन किया गया था शब्दालंकार, अर्थालंकार, शब्दालंकार का अभिप्राय है कि जहाँ पर साहित्य में शब्दों के माध्यम से चमत्कार पैदा किया जाए, शब्दों के माध्यम से आकर्षण पैदा कर दिया जाए, शब्दों के माध्यम से साहित्य को सशक्त बना दिया जाए, वहाँ पर शब्दा नाम का अलंकार होता है। और जहाँ पर शब्द के अर्थों के माध्यम से साहित्य को चमत्कृत कर दिया जाए, साहित्य को प्रदर्शित किया दिया जाए, साहित्य को सुंदर बना दिया जाए, काव्य को आकर्षक बना दिया जाए, वहाँ पर अर्था नाम का अलंकार साहित्य में प्रयुक्त होता है। तो इस प्रकार से यह शब्दालंकार और अर्थालंकार के रूप में विभाजित होता हुआ अपनी उपयोगिता सिद्ध करता है। अब आगे हम वहाँ पर पहुँचते हैं जहाँ अभी हमने पीछे आपको दिखाया था कि शब्दालंकार के कुछ भेद होते हैं, कुछ अर्थालंकार के भेद होते हैं, कुछ शब्दालंकार होते हैं, कुछ अर्थालंकार होते हैं। उसमें आप देखिए कि सबसे पहले शब्दालंकार में जो अलंकार है, मुख्य रूप से जो अलंकार है, उस अलंकार अलंकार को हम कहते हैं अनुप्रास अलंकार। प्यारे बच्चों, यह शब्द समझने की हमें चेष्टा करनी चाहिए कि शब्द है अनुप्रास। अनु माने होता है पीछे, प्रयास मीन्स प्रयास। एक ही बात की जब पीछे पीछे प्रयास की जाए तो वहाँ पर अनुप्रास नाम का अलंकार होता है। लेकिन यहाँ बात की चर्चा नहीं हो रही, यहाँ वर्ण, अक्षर, एक ही अक्षर की जब वक्ता के द्वारा, जब काव्यकर्ता के द्वारा, जब साहित्यकार के द्वारा अपने काव्य की पंक्तियों में, अपने काव्य के चरणों में बार बार आवृत्ति होती है, बार बार प्रयास करके लाया जाता है, तो ऐसी अवस्था में, ऐसी दशा में, उस चरण में, उस पद्य में अनुप्रास अलंकार की प्राप्ति होती है। अर्थात सामान्य सी परिभाषा है कि एक ही अक्षर की जब बार बार आवृत्ति हो तो वहाँ पर अनुप्रास नाम का अलंकार होता है। जैसा कि आप पढ़ चुके होंगे, बहुत सारे उदाहरण आप जान चुके होंगे कक्षा दस में भी, एक उदाहरण है कि तरनि तनुजा तट तमाल तरुवर बहु छाए। तरनि तनुजा तट तमाल तरुवर बहु छाए, या चारु चंद्र की चंचल किरणें खेल रही हैं जल थल में। यानी एक वर्ण की जब एक से अधिक बार आवृत्ति होती है तब वहां पर अनुप्रास नाम का अलंकार होता है। अब इस शब्द अलंकार के अंतर्गत जो हमारा दूसरा अलंकार है, देखिए यमक अलंकार। यमक अलंकार की परिभाषा आप जान लीजिए कि जहां अर्थ की भिन्नता रखने वाले अक्षर समूह जिनमें स्वर और व्यंजन दोनों की समानता हो बार बार आते हों तो वहां पर यमक अलंकार होता है। अर्थात इसका उदाहरण परिभाषा मैं आपको बताऊं कि जहां पर जिस पंक्ति में, जिस काव्य के चरण में, पद में एक शब्द एक से अधिक बार आता हो, एक शब्द एक से अधिक बार आता हो, जिस कविता में एक शब्द एक से अधिक बार आता हो लेकिन उनके अर्थों में भिन्नता पाई जाए, यानी उनके अर्थ अलग अलग हों, तो वहां पर यमक नाम का अलंकार होता है। इसकी स्पष्ट परिभाषा यह हो गई कि जहां पर एक शब्द एक से अधिक बार आवे परंतु अर्थ में भिन्नता पाई जाए या अर्थ अलग अलग हो तो वहां पर यमक नाम का अलंकार होता है। जैसे एक उदाहरण मैं आपको बताऊं, कनक कनक ते सौगुनी मादकता अधिकाय, या खाए बौराए जग या पाए बौरा। यहां पर देखिए कनक कनक ये शब्द है, कनक यह दो बार प्रयुक्त हुआ है। कनक कनक ते सौगुनी, कनक और कनक ये दोनों अलग अलग अर्थों में हैं और एक दोनों एक दूसरे से बढ़ करके। कनक मीन्स सोना और कनक मीन्स धतूरा। कहा जा रहा है कि यदि कोई व्यक्ति सोना पा जाएगा तब भी वो अत्यधिक धन पा जाने के प्रत्याशा में, अत्यधिक धन पा जाने के कारण पागल हो जाएगा। और यदि कोई व्यक्ति धतूरा, कनक का अर्थ यहाँ धतूरा किया जा रहा है, धतूरा एक मादक खाद्य फल होता है, अगर उसको कोई खा लेगा तब भी वो पागल होकर के घूमेगा। कनक कनक ते सौगुनी मादकता अधिकाय, या खाए बौराए जग, धतूरा के अर्थ में कि जब वो खाएगा तो बौरा जाएगा, या पाए बौराए, सोना के अर्थ में जब पाएगा तो बौरा जाएगा। यहाँ उदाहरण दिया गया है, कनक कनक ते सौगुनी मादकता अधिकाय, वा खाए बौराए जग या पाए बौराए। इस प्रकार से हम देखते हैं कि यमक अलंकार की ये परिभाषा बनती है कि जहां एक ही शब्द एक से अधिक बार प्रयुक्त होता हो परंतु अर्थ में भिन्नता हो, वहां पर यमक नाम का अलंकार होता है। जैसे कनक कनक ते सौगुनी मादकता अधिकार, या खाए बौरा जग या पाए बौराए। इसी प्रकार से इसका एक तीसरा भेद है जिसको हम श्लेष अलंकार कहते हैं। श्लेष अलंकार की परिभाषा है बेटा कि जहां पर एक शब्द की एक ही बार आवृत्ति हुई हो, यानी एक शब्द एक ही बार आया हो, परंतु अलग अलग अभिप्रायों में अलग अलग औचित्यों में उसके अर्थ अलग अलग प्रयुक्त होते हों, उसके अलग अलग अर्थ प्राप्त होते हों तो वहाँ पर श्लेष नाम का अलंकार होता है। काव्य में देखिए यही चमत्कार है, एक ही शब्द लेकिन अलग अलग अर्थों में अलग अलग अभिप्रायों में अलग अलग अर्थ आपको प्रदान करता है। यही काव्य का चमत्कार है, यही काव्य का आभूषण है जो श्लेष अलंकार के नाम से जाना जाता है। जैसे उदाहरण के रूप में आपको मैं एक उदाहरण बताऊँ जो यहाँ पर लिपिबद्ध नहीं है कि चरण धरत चिंता करत चितवत चारु ओर सुवर्ण को खोजत फिरत कवि व्यभिचारी चोर। ये लाइन है, चरण धरत चिंता करत चितवत चारु ओर सुवर्ण को खोजत फिरत कवि व्यभिचारी चोर। यहाँ पर एक सुवर्ण शब्द है। सुवर्ण शब्द के देखिए तीन अर्थ हैं। सुवर्ण मीन्स सोना, सुवर्ण मन सुंदर अक्षरें और सुवर्ण मीन्स सुंदर रंग। ये तीन व्यक्तियों के अभिप्राय में भी जाता है। सुवर्ण जहाँ सोना है, सोना चोर के अर्थ में, सुवर्ण जहाँ सुंदर अक्षर है कवि के अर्थ में, और सुवर्ण जहाँ सुंदर रंग है वो व्यभिचारी के अर्थ में। अर्थ समझिए इसका, चरण धरत चिंता करत। किसी के घर में कोई चोर घुस रहा है तो जैसे ही वो पैर रखता है, चरण धरत चिंता करत, चिंता करने लगता है, चितवत चारू ओर, और चारों तरफ़ देखने लगता है कि कोई घर में कोई व्यक्ति देख तो नहीं रहा है मुझको घर में घुसते हुए। चरण धरत चिंता करत चितवत चारू ओर सुवर्ण को खोजत फिरत कवि व्यभिचारी चोर। तो सुवर्ण को, सुंदर अक्षर को, सुंदर रंग को, सुंदर आभूषण को, तो यहाँ पर जब चोर के अर्थ में जाएगा तो हो जाएगा कि सुंदर आभूषण को वो ढूंढ रहा है। जब घर में घुस रहा है तो सुंदर आभूषण को ढूंढ रहा है। लेकिन सबसे पहले यहाँ पर कवि शब्द आया, कवि व्यभिचारी चोर, तो इसलिए हम सबसे पहले कवि के अर्थ में इसको परिभाषित करते हैं। सुवर्ण मीन्स सुंदर अक्षर। जब कोई कवि अपनी काव्य रचना करने जाता है और लिखने के लिए जब पहली लाइन लिखना लिखना शुरू करता है, तब वो क्या करता है, देखिए, चरण धरत चिंता करत। जब कविता की पहले चरण को रखने जाता है तो चिंता करता है, देखता है, चितवत चारों ओर, चारों दिमाग में चारों तरफ़ तलाशता है कि सुंदर सुंदर अक्षरों का हम प्रयोग कैसे करें। ठीक इसी प्रकार से यह कवि के अर्थ में हो गया। अब व्यभिचारी, व्यभिचारी मीन्स होता है दुराचारी। जब दुराचारी कोई व्यक्ति सुंदर वर्ण, सुंदर रंग की किसी स्त्री को देखता है और उसके घर में प्रवेश करना चाहता है व्यभिचार की इच्छा से, तो सुवर्ण को खोजत फिरत चरण धरत चिंता करत। जब उस घर में वो चरण धरता है तो चिंता करने लगता है और चितवत चारों ओर, और चारों तरफ़ देखता है कि कोई व्यक्ति तो देख नहीं रहा है कि मैं इसके घर में घुस रहा हूं। सुवर्ण सुंदर रंग वाली स्त्री को खोजता फिर रहा है, कौन? व्यभिचारी। इसी प्रकार से तीसरे अभिप्राय में इसका अर्थ हो रहा है चोर के अर्थ में कि जब चोर किसी के घर में चरण धरता है, चिंता करने लगता है, चारों तरफ़ देखने लगता है, क्योंकि वो सुंदर सुवर्ण आभूषण को ढूँढने के लिए उसके घर में घुस रहा है। तो इस प्रकार से हम देखते हैं कि यहाँ जो सुवर्ण शब्द है वो सोना के अर्थ में, कवि के लिए वो सुंदर पंक्तियों के, सुंदर अक्षरों के अर्थ में, चोर के लिए आभूषण के अर्थ में और व्यभिचारी के लिए सुंदर रंग के अर्थ में प्रयुक्त हुआ है। इस प्रकार से जहाँ पर स्थिति आती है कि एक शब्द एक ही बार आवे लेकिन भिन्न भिन्न अभिप्रायों में भिन्न भिन्न अर्थ प्रकट करे तो वहाँ पर श्लेष नाम का अलंकार होता है। जैसे चरण धरत चिंता करत चितमत चारु ओर सुवर्ण को खोजत फिरत कवि व्यभिचारी चोर। इसी प्रकार से अभी जो हमने आपको शब्दालंकार बताया था, अब हम आपको अर्थालंकार के बारे में बताने चल रहे हैं। अर्थालंकार जहाँ अर्थ के माध्यम से चमत्कार पैदा किया जाता है। अर्थालंकार में प्यारे बच्चों सबसे महत्वपूर्ण जो अलंकार है वह उपमा नाम का अलंकार होता है। यह उपमा अपने चार अंगों के साथ उपस्थित होती है, जिसको हम कहते हैं कि उपमेय, उपमान, साधारण धर्म और वाचक शब्द। उपमा शब्द का अर्थ होता है तुलना। उपमा शब्द का अर्थ होता है तुलना। साहित्य में जब किसी की, किसी विषय वस्तु पदार्थ की, किसी विषय वस्तु पदार्थ से तुलना समानता की जाती है, तब वहाँ पर उपमा नाम का अलंकार होता है। उसको साहित्यिक शब्दों में अलंकार के अर्थालंकार के अंतर्गत उपमा अलंकार के नाम से हम सभी लोग जानते हैं। इस उपमा अलंकार के चार अवयव, चार अंग होते हैं जो यहाँ पर वर्णित किए गए हैं। इसमें उपमेय, उपमान, साधारण या समान धर्म या वाचक शब्द। यहाँ पर एक एक शब्द को देख ले। उपमेय, जिस वस्तु की तुलना की जाए, ये ध्यान रखिएगा उपमेय कौन होता है? जिस वस्तु की तुलना की जाए। जैसे सीता का मुख चंद्रमा के समान सुंदर है, तो किस वस्तु की तुलना की जा रही है? सीता के मुख की तुलना की जा रही है। इसलिए जो सीता का मुख हुआ वह उपमेय हुआ। किससे की जा रही है ये ध्यान रखना होगा। तो सीता के मुख की तुलना किससे की जा रही है? तो चंद्रमा से की जा रही है। इसलिए चंद्रमा क्या हुआ? उपमान हुआ। उपमेय जिसकी तुलना की जाए, उपमान जिससे किया जाए। क्या किया जाए? साधारण या समान धर्म। दोनों वस्तुओं में जिस गुण की तुलना की जाए, तो क्या कहा जा रहा है भाई? सीता के मुख और चंद्रमा के मुख में किसकी तुलना, किस चीज की तुलना हो रही है? काला है, गोरा है, छोटा है, बड़ा है, क्या है? लेकिन वाक्य में कहा गया कि सीता का मुख चंद्रमा के समान सुंदर है, अर्थात किसकी तुलना की जा रही है? सुंदरता की तुलना की जा रही है। इसलिए वो साधारण धर्म हो गया कि दोनों की सुंदरता समान है। वाचक शब्द वाचक शब्द का मतलब होता है भांति, सी का प्रयोग जब हम करते हैं कि सीता का मुख चंद्रमा के समान सुंदर है या सीता का मुख चंद्रमा सी सुंदर है तो सीता का मुख उपमेय, चंद्रमा उपमान, सुंदरता उसका वाचक शब्द है, सुंदरता उसका साधारण धर्म है और उसकी जो समानता सी है वह वाचक शब्द के नाम से जानी जाती है। इस प्रकार से साहित्य में किसी विषय वस्तु की जब किसी विषय वस्तु से तुलना की जाती है तो वहाँ पर उपमा नाम का अलंकार प्राप्त होता है, जैसे सीता का मुख चंद्रमा के समान सुंदर है। बहुत सारे देखिए उदाहरण दिए गए हैं यहाँ पर। हाय फूल सी कोमल बच्ची हुई राग की थी ढेर, सिंधु सा विस्तृत और अथा एक निर्वासित का उत्साह। इस प्रकार से यहाँ पर उपमा अलंकार का हम भेद जाने की अर्थालंकार के अंतर्गत उपमा अलंकार की क्या महत्ता है और उपमा अलंकार किस प्रकार से साहित्य के क्षेत्र में सर्वोपरि स्थान ग्रहण करता है। दूसरा अलंकार जो हमारा है वह रूपक अलंकार है। रूपक अलंकार के बारे में कहा गया है कि जहां पर उपमेय रूपी दीवाल को, उपमेय रूपी भित्ति को उपमान रूपी चित्र से ढक दिया जाता है। जब उपमेय और उपमान में भेद होते हुए भी दोनों में समानता कर दी जाए, अर्थात हम ये समझ नहीं पावे कि कौन इसमें उपमेय है कौन इसमें उपमान है, दोनों एक जैसे हो जाएं तो वहां पर रूपक नाम का अलंकार होता है। जैसे उदाहरण के रूप में मैया मैं तो चंद्र खिलौना लई हूं, कह रहा है इसमें चंद्रमा उपमेय है और खिलौना उपमान है। अब वही चंद्रमा, चंद्रमा ही उपमेय हो गया और चंद्रमा ही उपमान भी हो गया। अर्थात जहां पर उपमेय और उपमान को एक में मिश्रित कर दिया जाए, उसको अलग करना असंभव हो जाए, वहां पर रूपक नाम का अलंकार हो जाता है। उदाहरण आपके सामने है। एक तीसरा उदाहरण अर्थालंकार का बड़ा ही महत्वपूर्ण आपके सामने मैं उसको स्पष्ट कर देना चाहता हूं। प्यारे बच्चों, उसे हम उत्प्रेक्षा अलंकार के नाम से जानते हैं। जहां पर साहित्य में संभावना प्रकट की जाती है वहां पर उत्प्रेक्षा नाम का अलंकार होता है। उसके लिए कुछ शब्द हैं जो हमारे प्रयोग में आते हैं, जैसे जन जानो मन मानो। जहां पर जन जानो मन मानो ऐसे शब्द प्रयोग में आते हैं वहां पर उत्प्रेक्षा नाम का अलंकार होता है। इसमें उपमेय में उपमान की संभावना, उपमेय में उपमान की संभावना, अर्थात सीता का मुख उपमेय, चंद्रमा उपमान। जब चंद्रमा की संभावना सीता के मुख में कर दी जाती है तो वहां पर उत्प्रेक्षा नाम का अलंकार हो जाता है। जैसे हम कह सकते हैं कि सीता का मुख चंद्रमा है, अर्थात चंद्रमा ही पूरी तरह से सीता के मुख में परिलक्षित हो रही है, तब हम कहते हैं कि सीता का मुख मानो चंद्रमा के समान सुंदर है। और ये शब्द देखिए मिलते हैं, मन मानो जन जानो। इसका एक उदाहरण तो यहाँ पर दिया है कि सोहत ओढ़े पीत पट श्याम सलोने गात, मनो नील मन शैल पर आतप प्रयो प्रभात। प्यारे बच्चों, यहाँ ध्यान देना, देखो मनो शब्द मिल गया और ये मनो शब्द यहाँ पर भी है। जो शब्द जब यह मिल जाता तो वहाँ पर उत्प्रेक्षा नाम का अलंकार होता है। एक दूसरा भी बड़ा अच्छा उदाहरण है, पीपर पात सरिस मन डोला, पीपर के पत्ते की भांति मानो मन डोल रहा है। इस प्रकार से हम देखते हैं कि जहाँ पर संभावना प्रकट की जाती है वहाँ पर उत्प्रेक्षा नाम का अलंकार होता है। ठीक इसी प्रकार से अन्य भी अलंकार हैं, भ्रांतिमान है, संदेह है, अतिशयोक्ति है, बहुत सारे अलंकार अन्य भी रखे गए हैं। तो हम अलंकारों का जब अध्ययन किए तो यहाँ पर हम लोगों ने देखा प्यारे बच्चों की सबसे पहले अलंकार क्या था, अलंकार के शाब्दिक अर्थ क्या है, अलंकार की परिभाषा क्या है, अलंकार का साहित्य में उपादेयता क्या है, अलंकार और साहित्य का संबंध क्या है। फिर अलंकारों के प्रकार को हमने देखा कि शब्दालंकार और अर्थालंकार के रूप में दो भेद हैं। फिर शब्दालंकार के अनुप्रास, यमक और श्लेष के रूप में भेद हैं। वहीं अर्थालंकार में उपमा, रूपक, उत्प्रेक्षा, भ्रांतिमान, संदेह, अतिशयोक्ति, ये बहुत सारे अलंकार हैं। प्रमुख अलंकारों की चर्चा हमने आपके बीच में की और आप इसको पढ़ेंगे तो निश्चित रूप से जान जाएंगे कि साहित्य में किस प्रकार से आभूषण का कार्य करते हैं। इस पर कुछ प्रश्न भी बनते हैं, जैसे आपसे हम जानना चाहेंगे कि अलंकार का अर्थ बताओ, अलंकार किसे कहते हैं, इसके अर्थ को स्पष्ट करो। द्वितीय अलंकार के कितने भेद होते हैं ये भी हमने आपको स्पष्ट रूप से बता रखा है। फिर उपमा अलंकार का एक उदाहरण दीजिए। उपमा के बारे में भी हमने आपसे चर्चा की कि चार अंगों में होता है, उपमेय, उपमान, साधारण धर्म और वाचक शब्द। और अंत में एक प्रश्न है, यमक अलंकार का उदाहरण बताओ। इस प्रकार से यहाँ तक का विषय वस्तु अगर हम अध्ययन कर लेंगे तो निश्चित रूप से अलंकार के बारे में हम अच्छी तरह से जान जाएंगे, समझ जाएंगे और अलंकार का हमको ज्ञान हो जाएगा। काव्य सौंदर्य के तत्वों के अंतर्गत अलंकार की विशेष उपादेयता है। कहा यह गया है कि अलंकार विहीन काव्य का कोई औचित्य ही नहीं है और ये अलंकार ही काव्य में चमत्कार पैदा कर देते हैं, काव्य को सुंदर बना देते हैं और तभी हम आकर्षक होकर के उन काव्यों का रसास्वादन करते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।